Hello friends, welcome to my channel Crazy Knowledge with Sandeepan Maurya. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे आयतन किसे कहते हैं, क्या है आयतन किसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या है आयतन किसे कहते हैं, आयतन की परिभाषा क्या होती है और आयतन का मात्रक क्या होता है। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या है आयतन किसे कहते हैं। आयतन, आप सभी को हेडिंग डालनी है आयतन, फिर लिखना है आप सभी को किसी वस्तु द्वारा घेरे गए कुल स्थान को उस वस्तु का आयतन कहते हैं। क्या है, किसी वस्तु द्वारा घेरे गए कुल स्थान, यानी कि कोई वस्तु है उससे जितना स्थान घेरा जाता है वह उसका आयतन कहलाती है। जैसे ये पेन है, अब ये जितना स्थान घेरती है ये क्या कहलाएगी, इसका आयतन कहलाएगी। अब आगे समझते हैं, किसी वस्तु का आयतन ज्ञात करने के लिए क्या है, किसी वस्तु का आयतन ज्ञात करने के लिए उस वस्तु की लंबाई, उस वस्तु की लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई ज्ञात होना आवश्यक है। अगर हम किसी वस्तु का आयतन ज्ञात करते हैं तो उसकी लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई ज्ञात होना आवश्यक है। जैसे ये पेन है, अब ये इसकी जितना लंबाई होगी इसकी लंबाई हो जाएगी और ये इसकी चौड़ाई हो जाएगी और ये जितना मोटा होगा ये इसकी ऊंचाई हो जाएगी। तो अगर इसका लंबाई और चौड़ाई ज्ञात है तो हम इसका आयतन निकाल सकते हैं, पेन का आयतन निकाल सकते हैं। आयतन का मात्रक होता है मीटर, मीटर की पावर थ्री या मीटर क्यूब, मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब। मीटर का आयतन, आयतन का मात्रक होता है मीटर क्यूब या सेंटीमीटर। यदि कोई वस्तु, यदि कोई वस्तु छोटी है तो उसको सेंटीमीटर में निकालेंगे और यदि कोई वस्तु बड़ी है तो उसे मीटर में, मीटर में निकालेंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगा हो तो कृपया कीजिएगा इसे लाइक और जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।